उटो सेंस यूट्यूब चेनल पर आपका स्वागत है दोस्तों कार डेनपैंट सीरीज के इस वीडियो में हम आपको दिखाने वाले हैं कि किस तरीके से हमने चेवरो ले टवेरा गाड़ी का फुल रेस्टोरेशन किया है इसमें हमने डेनपैर करने से लेकर पूरी गाड़ी पर जहां कहीं भी जंग लगा हुआ था उसे रिपैर किया है और फुल गाड़ी को पेंट किया है काम की सुराज करते हुए हम गाड़ी के इंटीरियर और एक्सिरियर की पूरी फिटिंग खोलेंगे गाड़ी के इंटीरियर की फिटिंग खोलने पर गाड़ी की पूरी बोड़ी में अंदर भी जंग लगा हुआ है और हम इसे भी पूरा रिपैर करके पेंट करेंगे सभी फिटिंग खोलने के बाद हम गाड़ी के बोड़ी के अच्छे से वासिंग करवा रहे हैं जिससे उसमें जितनी भी धूल मिट्टी और गंदगी जमी हुई है वो क्लीन हो जाएगी कर दो कर दो कर दो भी जाएगी अब हम गाड़ी में जहां कहीं भी जंग लगा हुआ है उसे रिपेर करेंगे और जो हिस्सा जंग की वजए से ज्यादा गल गया है उसे हम ग्राइंडर से काट कर निकाल देंगे और उसकी जगा नया पीस वेल्ड कर देंगे गाड़ी की लेफ्ट और राइट साइड की अपरोन जंग लगकर बहुत ज़्यादा खराब हो गई है जिसे हम गैस कटर से काट कर उसकी जगा नई अपरोन लगाएंगे और गाड़ी का जो डैस पेनल है वो भी बहुत ज़्यादा खराब हो गया है गाड़ी का डैस पेनल हमें नया नहीं मिल पाया इसलिए हम एक बहुत अच्छी कंडिश का second and death panel लेकर इस गाड़ी में लगाएंगे यहाँ पर हमें गाड़ी की नई अपरोन डिलिवर होने में थुड़ा टाइम लग गया है तो हम काम ना रोक कर गाड़ी की बोड़ी पर जहां कई भी डैंट और जंग रिपेर करने का काम हुआ है वहाँ पर बोड़ी फिलर भर रहे हैं हमने गाड़ी की बोड़ी पर बोड़ी फिलर भरा तब तक हमारे पास में गाड़ी की दोनों साइड की नई अपरोन भी आ गई है और अब हम अपरोन को उसकी जगा पर वेल्ड करेंगे हमने गाड़ी की बोड़ी पर जो बोड़ी फिलर भरा था उसके सूखने के बाद हमने उसकी 80 और 180 नंबर के सेंड पेपर से कटाई करके गाड़ी का जो ग्राउंड है उसे प्रोपर सेप में बना दिया है और अब हम उस पर पुट्टी अपलाई कर रहे हैं जिससे सेंड पेपर के जो निसान बन जाते हैं वो कवर हो जाएंगे पुट्टी के सूख जाने के बाद हम उसकी 600 नमबर के वेट सेंड पिपर से मंजाई करेंगे जिससे एक्स्ट्रा लगी पुट्टी कट जाएगी और सर्फेस एकदम स्मूथ हो जाएगा अब हम पूरी बॉडी पर प्राइमर मार रहे हैं और यहाँ पर हमने प्राइमर में ही थोड़ा रेड पेंट मिक्स किया है जिससे बाद में हम जब इस गाड़ी को पेंट करेंगे तो पेंट की फिनिसिंग बहुत बढ़िया मिलेगी और पेंट में धब्बे दिखाई नहीं देंगे अब हम इस गाड़ी को पेंट करना सुरू कर रहे हैं गाड़ी का पेंट वेलवे ट्रेड है और यह एक मिटालिक पेंट है यहाँ पर हम डुक्सोन कमपनी का पेंट इस्तमाल कर रहे हैं झाल कर रहे हैं दोस्तो हमारे कुछ वीडियो पर कमेंट आते हैं कि आपने बिना पेंट बूत के पेंट मार दिया तो इस बारे में हम यही कहना चाहेंगे कि आप हमारे काम की क्वालिटी और फिनिसिंग का अंदाजा इस गाड़ी के पेंट को देखकर लगा सकते हो जरूरी नहीं है कि महेंगे टूल्स और प्रोडक्ट इस्टमाल करने से ही काम अच्छा होता है गाड़ी का पेंट सूखने के बाद हमने सारी फिटिंग कम्पलीट कर दी है और इसी के साथ चेवरोले टविरा पर हमारा रिस्टोरेशन जोब कम्पलीट हो गया है इस गाड़ी को फूल रिस्टोर करने में जो भी खर्चा हुआ है उसे आप वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हो आप प्रचा है